Hey everyone, it's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? तो आ, हमने एक वीडियो अपलोड किया था, I don't know, लोग उस पर दो तीन लोगों ने कमेंट किया कि भाई आपका नाम क्या है, पूरा नाम क्या है। तो मेरा नाम है engr.mhamzatahir। मज़ीद डिटेल्स के लिए मेरे इंस्टाग्राम पे आ जाओ, ठीक है। <laughs> I don't know मतलब क्यों पूछ रहे थे, लेकिन आज की वीडियो पे आते हैं। तो वीडियो का टाइटल है जनाब के भारत दुश्मनी में हम अपना सब कुछ लुटा बैठे। अब ना मैं इस पर क्वेश्चन मार्क डालूंगा, ना मैं इस पर फुल स्टॉप लगाऊंगा, क्योंकि ऐसा है पाकिस्तान ने जो है ना अपने जब भी हमें डिफेंस बजट में मज़ीद डिमांड की जाती थी तो यही जवाब आता था जी ईस्टर्न बॉर्डर को भी हमने डिफेंड करना है, वेस्टर्न बॉर्डर को भी करना है। तो भाई ताल्लुकात ही इतने अच्छे रखो ना कि डिफेंड वाला काम ही ना हो, हैं। जब इंडिया नेपाल से ही रह सकते हैं, इंडिया बांग्लादेश से ही रह सकते हैं, इंडिया भूटान से ही रह सकता है, और श्रीलंका इंडिया से ही रह सकते हैं, मालदीव इंडिया से ही रह सकते हैं, तो हमें क्या मसला है। तो चलिए बहरहाल इस डिफेंस के खर्चे में हम ऑलमोस्ट दिवालिया हो चुके हैं, मतलब हो चुके हैं, सिर्फ अनाउंसमेंट नहीं हुई। तो आइए देखते हैं क्या वीडियो स्टार्ट करते हैं। Three two one and go.
Hello friends, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों।
Hello.
पाकिस्तान के केंद्रीय bank state bank of Pakistan का विदेशी मुद्रा भंडार अपने सबसे निचले स्तर पर पहुंच गया है। रिपोर्ट्स के अनुसार फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व 2 दिसंबर को समाप्त सप्ताह में 78.4 करोड़ डॉलर घटकर अपने सबसे निचले स्तर पर 6.72 अरब डॉलर पर आ गए हैं।
Six point seven two, अभी सिक्स पॉइंट फाइव पे हैं।
अब पाकिस्तान के मुद्रा भंडार में लगातार हो रही बड़ी गिरावट के कारण पाकिस्तान में एलसीज खुलना बंद हो गई हैं।
मज़ीद मैंने कहा ना गुजरते दिन के साथ और नीचे जा रहे हैं।
इन्वेस्टर तो दूर, पाकिस्तान अब बाहर से कोई इंपोर्ट भी नहीं कर सकता क्योंकि पाकिस्तान के पास रिजर्व्स ही नहीं बचे।
हाँ जी,
पाकिस्तान ने अपने विदेशी मुद्रा भंडार के काफी नीचे गिरने के बाद सऊदी अरब से तत्काल 4.2 अरब डॉलर्स देने का अनुरोध किया है। पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ का पहले दौरे का मिशन ही अपनी खाली कटोरे को भरना होगा।
पैसे मांग रहे हैं।
रिपोर्ट्स के अनुसार पाकिस्तानी वित्त मंत्री इसहाक डार ने सऊदी राजदूत के साथ एक बैठक के दौरान ये अनुरोध किया।
मुल्की मसाइल, अवाम की परेशानी, मुल्की मुआशी हालात, पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाने, लोगों की जो बुनियादी हकूक फराहम करने, मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती कायम करने से इस मौजूदा हुकूमत का कोई ताल्लुक नज़र नहीं आता।
ये दिवालिया करने में बोल न्यूज़ और ए आर वाई का बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि इमरान खान को इन्होंने लाए थे ना,
पाकिस्तान कारोबार और सरमायाकारी के लिए साजगार मुल्क नहीं रहा है। पाकिस्तान में बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स मनफी चार फीसद हो गया है। कारोबारी एतमाद में चौबीस फीसद कमी खिदमात के शोबे में आई, परचून के कारोबार में बाईस और पैदावार के शोबे में बीस फीसद कमी रिकॉर्ड की गई है।
इन्हें सब कुछ नज़र आने लग जाता है।
सदर ओ आई सी सी आई ने सूरत हाल को मायूस कुन करार दे दिया है। पाकिस्तान के मुआशी मसाइल ने अवाम पर महंगाई का बोझ पिछले साल की निस्बत तीन गुना बढ़ा दिया।
अब हम पे तो सत्तर साल से ही महंगाई है भाई।
अब इसके साथ साथ बेरोज़गारी जो है उसमें भी इजाफा हुआ है। बिजली गैस की लोड शेडिंग की वजह से रिहायशी इलाकों के साथ साथ सनती और कारोबारी इलाके भी शदीद मुतासर हो रहे हैं। अच्छा, बिजनेसमैन ये भी शिकायत कर रहे हैं कि उनके दरामद शुदा माल के लिए बैंकों की तरफ से फॉरेन करेंसी में होने वाली अदायगियों में ताखीर की जा रही है।
डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान ए के ए फ़िज़ा खलीफा बड़ी अच्छी बातें कर रही हैं अभी।
एलसीस का ना खुलना इस वक्त बड़ा मसला बना हुआ है और मुआशी माहिरीन इसकी वजह मुल्क के ज़र मुबादला के ज़खायर में कमी बता रहे हैं।
हम्म।
आईएमएफ की जानिब से पाकिस्तान को दी जाने वाली अगली किस्त अभी तक जारी नहीं की गई और गुज़िश्ता छः महीने के अंदर बेरोज़गारी में बाईस फीसद इजाफा हुआ है। तवानाई की पैदावार में नौ अशारिया तीन फीसद कमी, पेट्रोलियम मसनूआत की सेल में बीस फीसद कमी, गाड़ियों की सेल में सैंतालीस फीसद कमी हो चुकी है और हुकूमत मुसलसल कोशिशों के बावजूद मुल्क की बरामदात में इजाफा करने में कामयाब नहीं हो सकी है, जबकि गुज़िश्ता माह नवंबर के दौरान महाना और सालाना बुनियादों पर बरामदात में कमी देखने में आई है।
बाईस फ़ीसद। बेचारी हमारी यूथ कहाँ जाए फिर? खाने का रोटी नहीं है, गाड़ियाँ कैसे लेंगे भाई?
नवंबर के दौरान सालाना बुनियाद पर बरामदात में अठारह अशारिया तीन चार फीसद कमी हुई है, जबकि महाना बुनियादों पर बरामदात में तिरसठ फीसद कमी हुई है। जुलाई से नवंबर के दौरान बरामदात में तीन अशारिया चार आठ फीसद कमी हुई थी और गुज़िश्ता माह नवंबर के दौरान बरामदात दो अरब छत्तीस करोड़ नब्बे लाख डॉलर्स रही, जबकि जुलाई से नवंबर के दौरान बरामदात का जो हुजम है वो ग्यारह अरब तिरानवे करोड़ बीस लाख डॉलर रहा।
ये कंपैरिजन कर रही हैं आठ महीने का, साढ़े तीन माह का भी साथ करना चाहिए।
गुज़िश्ता बरस की इसी मुद्दत के दौरान मुल्की बरामदात बारह अरब छत्तीस करोड़ बीस लाख डॉलर्स रही। मुल्की तजारती खसारे में रवा माली साल के पहले पाँच महीनों में सालाना बुनियादों पर तीस फीसद की कमी देखने में आई, जबकि मुल्की बरामदात में सालाना बुनियादों पर तीन फीसद और दरामदात में बत्तीस अशारिया नौ आठ फीसद कमी हुई है। जारी किए गए अदाद शुमार के मुताबिक जुलाई से नवंबर के दौरान तिजारती खसारे का हुजूम चौदह अशारिया चार एक डॉलर अरब डॉलर रिकॉर्ड हुआ था, जो पिछले माली साल के इसी अरसे के मुकाबले में तीस फीसद कम रहा है।
तीस फ़ीसद कम रहा है। अब प्रॉब्लम ये है जी फ़िज़ा अकबर ख़ान साहब और उनके जितने उन जैसे लोग हैं और जो मीडिया में मतलब एक पॉलिटिकल पार्टी की कैंपेन चलाती हैं, मुझे कोई मसला नहीं है आप कैंपेन चलाएं, लेकिन मुझे मसला तब होता है कि जब ये मुल्क जो है एक ट्रैक पे चल रहा था। अगर आप 2014 से 2018 तक के आप चाहे डॉलर का रेट देख लें, फ़ॉरेन एक्सचेंज देख लें, हमारा जो डेप्ट रिटर्न पॉलिसी है जो उसका रेट था वो देख लें, हमारा हर सेक्टर इवन के स्टॉक एक्सचेंज और छोटे छोटे मामला सारे जो थे वो बड़ी स्पीड से ऊपर जा रहे थे। लेकिन 2017 में जब पनामा का कहानी शुरू हुई, उस वक्त के हमारे जो आर्मी चीफ थे बाजवा साहब और उस वक्त का जो आईएसपीआर था, उन्होंने तशवीश का इजहार किया जिस वक्त हमारे जो फॉरेन रिजर्व थे वो शायद 18 या 19 बिलियन डॉलर के करीब पहुँचे हुए थे, 22 बिलियन तक भी गए हुए थे। उस वक्त उन्हें तशवीश हो रही थी। उस वक्त डॉलर भी शायद जो था वो 105 रुपये का था, पेट्रोल सतानवे रुपये का लीटर था और आटा चालीस रुपये, यानी जो जितनी हमारे डोमेस्टिक जो है चीज़ें होती हैं, वो सब आम आदमी के पहुंच में थी और पाकिस्तान जो है एक ट्रैक पे था। प्रॉब्लम सिर्फ ये हुई थी कि आपने सी पैक की रिक्वेस्ट की थी कि हमें दे दो, जो कि नवाज़ शरीफ ने मना किया, और दूसरा आपने रिक्वेस्ट की थी डिफेंस में इजाफे की, जो भी नवाज़ शरीफ ने किसी हद तक मना किया। तो नवाज़ शरीफ को लगी फेंटी। नवाज़ शरीफ साहब बेटे से तनख्वाह लाने के जुर्म में उनका जो है ना एल लगा दिए गए, सीधी बात करूँगा। और ख़ान साहब को बिठाया गया। ख़ान साहब ने कहा कि पहले हम नब्बे दिन में सब कुछ ठीक करेंगे। फिर उन्होंने कहा जी नब्बे दिन तो कम है, साल तो देना चाहिए। फिर उन्होंने कहा जी तीस साल का गंद है, एक साल में कैसे होगा, पाँच साल तो देने चाहिए। फिर पाँच साल जब चौथा साल लग गया तब उन्होंने, तब भी उनके कहा गया कि सर आप जब से आए हो नीचे ही जा रहे हैं और जिस चीज़ तेज़ी से लेके जा रहे हो, मतलब पीपल पार्टी ने जितना कर्ज़ा लिया और नून लीग ने जितना कर्ज़ा लिया दस साल में, इन्होंने साढ़े तीन साल में वो कर्ज़ा लिया। गया किधर? कोई प्रोजेक्ट्स नहीं लगे, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम नहीं हुआ, मतलब पैसा लिए जा रहे थे, जा कहाँ रहा था। और हमारी आपकी इकनॉमिक हालत तो आपके सामने ही है। तो और बस एक अपना वो पॉलिटिकल एजेंडा लेके चल रहे थे, उनको मानने वाले उन्हें हीरो मानते हैं, आ, हम क्या करें। तो ये सब चीज़ें हो रही थी। और पाँचवें साल में भी उन्होंने ये कहा कि जी पाँच साल तो बड़े कम हैं, दस साल देने चाहिए। और जब ये सीन हुआ तो फिर इन लोगों ने जो है वो नो कॉन्फिडेंस मोशन लेकर आए और उसकी वजह से इनका अपना पॉलिटिकल कैपिटल जो था वो काफ़ी हर्ट हुए। इवन कि हम जैसे जो लोग पीडीएम के मुख्तलिफ पार्टीज़ को सपोर्ट करते थे, उन्होंने भी कहा कि ये इन्होंने इंतहाई भोंडा इकदाम किया है कि उसको निकालने के बाद इलेक्शन करवाते हैं, ना कि ख़ुद प्राइम मिनिस्टर बन के बैठ गए। जी क्लेम ये था कि जी जो इंटरम गवर्नमेंट है उसके साथ ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस काम नहीं करती। अरे नहीं करती ना करें सर, नहीं करती ना करें। एक लोगों के सर पे से एक जो पर्दा है आँखों पे वो तो हट जाता ना कि जनाब ये जो मुल्क में इस वक्त तबाही आई है ये खान साहब की वजह से आई है। अब खान साहब कहते हैं जी मेरे टाइम में तो सब अच्छा था, देखो मेरे टाइम में डॉलर एक सौ सतानवे का था, इनके टाइम पे दो सौ बाईस का है, मेरे टाइम पे पेट्रोल डेढ़ सौ का था, इनके टाइम पे दो सौ पंद्रह का है। और वो तो आप ऐसी बातें करेंगे ना, आप बेशक कहते रहो कि जब सतारह में तुम आए थे तो ये था, अब ये है, तो जो मर्ज़ी कहते रहें, जो होना था वो तो हो गया। हम एक ऐसे ट्रैक पे हैं जिसमें एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर हमारा डिफेंस का बजट है। हम उधार लेके डिफेंस पे काम कर रहे हैं। यही अगर हम दोस्ती भाईचारे से रहते तो ये पैसे ह्यूमन डेवलपमेंट पे लग जाते। पाकिस्तानियों इस बात को सोचो कि हम किसकी वजह से आज इस हालत में हैं। आई होप आप इस बारे में सोचेंगे और आप लोग जो देखने वाले हैं उनका क्या ख्याल है हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।